गुड मॉनिंग तू आल, वेलकम तू टू टी असनी स्कूल, हम पढ़ रहे हैं कक्षा चै, हिंदी की पाठे पुस्तक बसंद भाग एक का पाठे कर्म आज हम पाठ नौ टिकेट एल्बम कहानी के बारे में पढ़ेंगे इस कहानी के लेखक श्री सुंद्रा राम स्वामी जी है, यह कहानी मुल्तहत तमिल भाषा में लिखी गई है और इसका अनुवाद हिंदी में किया है समित आयर जी ने तो शुरू करते हैं पार्ट नौ टिकेट एल्बम अब राजपा को कोई नहीं पूछता, आजकल सबके सब नागराजन को घेरे रहते नागराजन घमंडी हो गया है, राजपा सारे लड़कों को कहता फिरता राजपा क्या कहता, कि नागराजन घमंडी हो गया है, इसलिए उसके आसपास मत घुमा कर पर लड़के भला कहां उसकी बातों पर ध्यान देते नागराजन के मामा जी ने सिंगापुर से एक एलबम बिजवाया था वहे लड़कों को दिखाया करता यह जो सारे लड़के थे वो नागराजन को क्यों गेरे रहते थे क्योंकि उसके पास एक टिकेट एल्बम था जो उसके मामा जी ने सिंगापुर से उसे बिजवाया था सुभे पहली गंटी के बजने तक सभी लड़के नागराजन को घेल कर एल्बम देखा करते आदी छुटी के वक्त भी उसके आसपास लड़कों का जमगट लगा रहता कई लोग तोलियों में उसके घर तक हो आए नागराजन शान्ती पूरवक सभी को अपना एल्बम दिखाता पर किसी को हाथ नहीं लगाने देता जो नागराजन के पास जो एल्बम था वो चुप चाप सब बच्चों को दिखाता लेकिन किसी को हाथ में नहीं देता था एल्बम को गोध में रख लेता और एक-एक पन्ना पलड़ता लड़के सब देखकर खुश होते और कक्षा की लड़किया भी उस एल्बम को देखने के लिए उस सुक थी उस सुक मतलब बहुत बेचेन थी उनको बहुत तरिक इच्छा होती थी उस एल्बम को देखने की पारवती लड़कियों की अगवा बनी और एल्बम मांगने आई पारवती जो है वो लड़कियों की कौन बनी थी लीडर बनी अगवा मतलब सबसे आगे रहने वाली और एल्बम मांगने आई लड़कियों में वही तेज तरह मानी जाती थी नाग राजन ने कवर चड़ा कर एलबम उसे दिया शाम तक लड़कियां एलबम देखती रही फिर उसे वापस कर दिया अब राजपा के एलबम को कोई पूछने वाला नहीं था ये राजपा वही है जो नाग राजन को घमंडी कह रहा था वागे उसकी शान अब घट कही है राजपा के एलबम की लड़कों में काफी तारीफ रही थी मदुमक्की की तरह उसने एक-एक करके टिकेट जमा किये थे ये जो एलबम है, ये किसका है? टिकेटों का एलबम है तो जो राजपा है उसने जैसे मदुमक की रखूलों का बून बून रसला कर शहद इखटा करती है उसी प्रकार जो राजपा है उसने भी एक एक टिकेट जमा करके एल्बम तैयार किया था उसे तो बस एक ही धुन सवार थी सुबे आट बजे वे घर से निकल पड़ता टिकेट जमा करने वाले सारे लड़कों के चक्कल लगाता दो ऑस्ट्रेलिया के टिक्टों के बदले एक फिनलेंड का टिकेट लेता दो पाकिस्तान के बदले एक रूस का बस शाम जैसे घर जाता जो रजपा है उसके बारे में बता रहे हैं कि वो स्कूल से घर लोटकर सिर्फ टिकेटों के बारे में ही सोचता रहता कि कौन सा टिकेट मुझे किस से लेना है और खड़े-खड़े ही कॉफी पीकर घर से निकल जाता चार मेर दूल अपने दोस्त के घर से कनाड़ा क टिकेट लेने पकडंडियों में होकर भागता स्कूल भर में उसका एल्बम सबसे बड़ा था सरपंच के लड़के ने उसके एल्बम को 25 रुपे में खरीदना चाहा पर राजपा नहीं माना जो नागराजन से पहले जो एल्बम था वो राजपा का था वो सबसे बड़ा ए लेकिन वह नहीं माना क्यों क्योंकि वह उसकी बहुत कड़ी मेहनत थी घमंडी कहीं का राजपा बड़बड़ाया था फिर उसने तीखा जवाब दिया था तुमारे घर में जो प्यारी बच्ची है ना उसे दे दो ना तीस उल्पे में सारे लड़के ठाहा के मार कर हस पड अगर तुमारे घर में छोटी बच्ची है अगर तुम मुझे तीस उल्पे में दे दोगे तो मैं भी तुमें मेरा एल्बम दे दूंगा इस पर जो आसपास के लड़के थे वो हस कर ठाहा के माल कर हसने लगे पर अब कोई उसके एल्बम की बात तक नहीं करता और तो और करने लगे हैं सब कहते हैं राजपा का एल्बम फिसड़ी है फिसड़ी मतलब कमजोर है नाग राजन के एल्बम की तुलना में पर राजपा ने नाग राजन के एल्बम को देखने की इच्छा कभी प्रकट नहीं की लेकिन जब दूसरे लड़की उसे देख रहे होते तो नीची आखों से देख लेता सचमुझ नाग राजन का एल्बम बहत प्यारा था पर राजप्पा के पास जितने टिकित थे उतने नाग राजन के एल्बम में नहीं थे मतलब जो राजप्पा ने तो अपनी महनत से वो एल्बम बनाया था और जो नाग राजन है उसका एल्ब का किया हुआ काम है तो उसे वो प्यारा था लेकिन जो किसी चीज को बनाने में हम अगर बहुत सारी वस्तूओं का इस्तिमाल करते हैं उसे अट्रैक्टिव बनाते हैं उसे आकाशित बनाते हैं तो चाहे कम चीज हो तो भी वो बहुत ज़्यादा सुन्दर लगती हैं पर लिख भी जा था A.M. नागराजन जो नागराजन का एल्बम था उसके पहले प्रस्ट पर ही बहुत अच्छे से सजावट की गई थी और उसके A.M. नागराजन उसका नाम लिखा हुआ था इस एल्बम को चुराने वाला बेशरम है उपर लिखे नाम को कभी देखा है यह है अल्बम मेरा है जब तक घांस हरी है और कमल लाग सूरज जब तक पूर्व में उगे पच्छे में छिपे उस अंतकाल तक के लिए यह है अल्बम मेरा है मेरा रहेगा जो नागराजन है वे कह रहा है कि जब तक सुरच चान जब तक सुरच पूरब में हो गये का पच्छे में मतलब जब तक इस दुनिया का अंत नहीं होगा तब तक ये अलबम किसका रहेगा मेरा ही रहेगा यानि नागराजन का ही रहेगा लड़कों ने इसे अपने एल्बम में उतार लिया लड़कियों ने जट कौपियां और किताबों में टीप लिया तुम लोग यह नकल क्यों करते हो नकल ची कहीं के राजप्पा ने लड़कों को गुड़की दी सब चुप रहे पर कृष्णन से नहीं रहा गया जा जा जलता है इर्शालू कहीं का जो राजप्पा है वो कह रहा है कि तुम यह सारी लाइन क्यों नकल कर रहे हो यह तो किसी और की लिखी हुई है तुम्हें इसकी नकल नहीं करनी चाहिए तो एक बच्चे ने जो कृष्णन नाम का जो बच्चा था उसने बोला कि तुम्हें तो इससे इर्शा हो रही है तुम इससे नफरत कर रहे हो मैं काहे को जलू जले तेरा खांदान मेरा एल्बम उसके एल्बम से कहीं बढ़ा है राजपा ने शान भखरी राजपा ने बताया कि मेरा जो एल्बम है वो नाग राजन के एल्बम से तो कहीं ज़्यादा बड़ा है अरे उसके पास जो टिक्टे हैं वे हैं कहीं तेरे पास सब क्यूं बस एक इंडोनेशिया का टिकेट दिखा दो अरे पानी भरोगे हाँ क्रिशनन ने छेड़ा अब जो मा के जो लड़के थे वो राजपा को कह रहे थे कि उसके पास जो टिकेट है वे है तेरे पास नहीं है फिर एक बच्चे कृष्णन ने कहा कि तुम इंडोनेशिया का टिकेट दिखा दो क्या तुम्हारे पास इंडोनेशिया का टिकेट है पर मेरे पास जो टिकेट है वह कहा है उसके पास राजपा ने फिर ललकारा राजपा बोल रहा है कि चलो ठीक है उसके पास इंडनोरेशिया का Ticket है जो मेरे पास Ticket है क्या वो नागरजन के पास है राजपा ने फिर अपनी बात कही उसके पास जो Ticket है वही दिखा दो कृष्टनन भी कम नहीं था ठीक है 10 लुपे की शर्ट मेरे वाले Ticket दिखा दो तुम्हारा album कुड़ा है कृशनन चीका हाँ हाँ कुड़ा लड़के जैसे कोरस काने लगे मतल़ लड़के भी उसकी बात को repeat करने लगे दोराने लगे कि तुम्हारा album कुड़ा है राजपा को लगा अपने album के बारे में बाते करना फालतू है उसने कितनी मेहनत और लगन से टिकेट बट सिंगापुर से आये इस एक पार्सल ने नागराजन को एक ही दिन में मशूर कर दिया पर दोनों में कितना अंतर है ये लड़के क्या समझेंगे अब राज अपने मन में ही सोच रहा है कि इनसे मेरे एलबम की बाते करना फालत हो है क्योंकि ये लोग नहीं समझ पाएंगे इन मैंने किस तरह से एक एक दिन में ये चीजे बटोर बटोर कर अपना एलबम तयार किया है वो ये लोग नहीं समझ पाएंगे इनके पास तो क्या है एक दिन का पार्सल आया है उसी में ये मशूर हो गया है राजपा मन ही मन कुड़रा था कुड़रा मतलब मन ही मन परेशान हो रहा था बेचेन हो रहा था इसकूल जाना अब खरने लगा था मतलब इसकूल जाना अब उसे अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि जो वहां के लड़के थे वो उसे कोस्ते थे उसके अलबम को बुरा कहते थे और लड़कों के सामने जाने में शर्वाने लगी आम तार पर शेनिवार और रईवार को टिकेट की खोज में लगा रहता पर अब घर गुसा हो गया है मतलब पहले तो जो राज़पा था वो इस्कूल का बस्ता पटक कर कहां चला जाता घर के बहां निकल जाता घर स सिर्टिकेट की तलाश में ही गुमता फिता लेकिन अब वो दिन भर घर में ही रहता है दिन में कई बार अलबम को पलड़ता रहता रात को लेट जाता सहसा जाने क्या सोच कर उठता अचानक ही उसे कुछ सोच आता हो उड़ जाता ट्रंग खोलकर अलबम निकालता और एक इस बार पूरा देख जाथ उस अलबम से चड़ होने लगी थे उसे लगा इल्बम वाकरी कुड़ा हो गया है अब जैसेoooo बच्चों ने उसे कहा कि तुम्हारा आव्बम चोड़ा है तो उसे लगा कि सचमुछ मेरा इल्बम बेखार है तो वह बार-बार उस यल्द espaço देखता और सूसता क्या सच में ही मेरा एल्बम बेकार है तो उसे अपने एल्बम से चड़ होने लगी थी उस दिन शाम उसने जैसे तै कर लिया वे नागराजन के घर गया अब कोई कितना अपमान सहे नागराजन के हाथ अचानक एक एल्बम लगा बस यही न वह क्या जाने टिकित कैसे जमा किये जाते हैं एक एक टिकित की क्या कीमत होती है वह भला क्या समझे मतलब उसको तो पूरा रेडी मतलब तैयार होके मिला था वो एल्बम लेकिन जो राज़पा है उसे मालूम है कि ट लिखीरें घुली सी लीडो हैं भौष सेने कोई प्रोजेक्ट ग्रेंस इस सब्सक्राइब अध生?" प्रोजेक्र्ण Kaufत्स Broken सोचता होगा टिकेट जितना बड़ा होगा वह उतनी ही कीमती होगा या फिर सोचता होगा बड़े देश का टिकेट कीमती होगा वह भला क्या समझें? मतलब उसको समझ में नहीं आएगा कि कौन सा टिकेट, कितनी कीमत का है वो सोचता होगा अगर टिकेट बड़ा है तो कीमत बड़ी होगी या देश बड़ा है तो टिकेट की कीमत भी जादा होगी उसके पास जितने भी फालतो टिकेट है उन्हें तरका कर उससे अच्छे टिकेट जाड लेगा कितनों को तो उसने यूही उल्लू बनाया है कितनी चालवाजी करनी पड़ती है नागराजन भला किस खेत की मूली है राजपा नागराजन के घर पहुँचकर उपर गया चुकि वे अक्सर आया जाया करता था सो किसी ने नहीं टोका उपर पहुँचकर वे नागराजन के मेच के पास पड़ी कुरसी पर बैठ गया कुछ देर बाद नागराजन की बेहन का माक्षी उपर आई रनेवाद